lalachi rasoi में फूड लवर्स का स्वागत है। आज हम अब यहाँ पर बच्चों का बहुत ही फेवरेट DONUTSkirecipe बना रहे हैं, जिसे बच्चे बहुत ही चाव से खाते हैं, उनको बहुत ही पसंद आता है। और ये हम घर के एकदम बेसिक सामानों से बनाएँगे। इसके लिए हम ले रहे हैं दो कटोरी मैदा और इसमें हम डालेंगे घर की नॉर्मल दही तीन चम्मच। यहाँ पे हमने ना यीस्ट का इस्तेमाल किया है, ना ही कंपाउंड चॉकलेट का ज़रूरत है। हमें महंगे चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, जो घर के बेसिक सामान है हम उसी से डोनट बहुत ही अच्छे डोनट बना लेंगे। यहाँ पर मैं पिसी हुई चीनी दो से तीन चम्मच डालूँगी और वन फोर्थ चम्मच बेकिंग पाउडर, जिससे डोनट हमारे फूलेंगे। और यहाँ पे वन फोर्थ चम्मच मैंने इनो भी डाला है, पर उसका बेस क्लिप मेरे से मिस हो गया है। और यहाँ पे हम स्वाद को बढ़ाने के लिए चुटकी भर नमक डालेंगे और सबको अच्छी तरह मिला लेंगे। अब थोड़ा सा इनो डालिए जिससे कि डोनट और अच्छे फूलेंगे। और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका डो तैयार कर लेंगे। और इसे हम आधा से पौन घंटा तक रेस्ट के लिए छोड़ दे रहे हैं। यहाँ पे मैं चॉकलेट सिरप का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे दस रुपये वाले दो चॉकलेट सिरप लिए हैं और उसमें मैं एक डेयरी मिल्क को डालकर चॉकलेट सिरप बनाऊंगी। मेरा चॉकलेट थोड़ा नरम हो गया है, इसलिए मैं इसे टुकड़ों में तोड़कर डाल दे रही हूँ। अगर आप फ्रिज से तुरंत निकाल रहे हैं तो इसे ग्रेट करके डालिए। मेरा आसानी से हाथ से टूट जा रहा है, इसलिए मैं वैसे ही तोड़ कर डाल के अब इसे डबल बॉयलर में डालकर मैं इसका चॉकलेट सिरप तैयार कर ली हूँ, जो हमें डेकोरेशन के काम आएगा। अब यहाँ पर हमारा डो अच्छी तरह फूल गया है। अब इसे हम थोड़ा मसल कर इसका हम दो भाग में बांट कर लोई बना लेंगे और इसकी हम एक रोटी बेलेंगे। इसकी रोटी ज़्यादा पतली नहीं बेलना है, थोड़ा मोटा रोटी बेलेंगे। और इसको हम गिलास की सहायता से गोल कट कर लेंगे। और हम इसका ढक्कन की ढक्कन से बीच में गोल काट लेंगे। इस तरह डोनट का शेप तैयार है। इस तरह से हम सब डोनट तैयार कर लेंगे और इसे हम फ्राई करेंगे। मैं यहाँ रिफाइंड तेल गरम करने के लिए रख दी हूँ। इसमें हम चार डोनट एक बार डालेंगे और इसे उलट पलट कर फ्राई करेंगे। देखिए डोनट कैसे फूल रहे हैं। इसे लो मीडियम फ्लेम में फ्राई करें, ज़्यादा हाई फ्लेम में फ्राई ना करें। इसे उलट पलट कर हम गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे।
देखिए फुले फुले डोनट बने हैं, ये फ्राई तैयार हो गए हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी के भी डोनट हम फ्राई कर लेते हैं और इसे हम 15 से 20 मिनट ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम चॉकलेट सिरप में इसको डिप करेंगे। इस तरह से हम सबको डिप करके रख लेंगे। अब मैं यहाँ पे एक चॉकलेट को ग्रेट करके रखी हूँ, इसको इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दूँगी। बच्चों को चॉकलेट का स्वाद ज़्यादा पसंद आता है, इसलिए मैंने चॉकलेट का इस्तेमाल ज़्यादा किया है। और यहाँ पर हम शुगर बॉल्स है उसको भी डाल के डेकोरेट कर सकते हैं। यहाँ पे पीसी हुई शक्कर को आप चाहे छन्नी में डाल के भी डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने हाथ से ही चाय डाल दे रही हूँ। मेरे पास वाइट चॉकलेट नहीं था तो मैंने ओरियो चॉ ओरियो बिस्किट के बीच से वाइट वाला क्रीम निकाल कर उसका वाइट चॉकलेट बना के उसको भी एक डेकोरेट कर दी हूँ। और बाकी को मैं चॉकलेट से डेकोरेट कर दे रही हूँ। और इधर जो बचे हुए थे इसको मैं खाली शुगर से ही डेकोरेट करके रख दी हूँ। इस तरह से हमारे डोनट तैयार हैं और आप बच्चों को दीजिए, बच्चे को बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करिए और मेरे चैनल में अगर नए होंगे तो इसे सब्सक्राइब करिए। Thank you.